नेक्स्ट टॉपिक है गणितीय कथनों को सिद्ध करने के ढंग। अभी तक हमने गणितीय कथनों को सामान्यतः सीधे सीधे निगमन तर्क से सिद्ध किया है। इसके कुछ और उदाहरण देखते हैं। यदि त्रिभुज ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज है जिसकी सभी भुजाएँ बराबर है तो वह समद्विबाहु त्रिभुज भी है। तो वह उसकी दो भुजाएँ भी बराबर है। अगर तीन भुजा बराबर है तो मतलब आपस में दो भुजा भी तो बराबर होगा। तो समबाहु त्रिभुज को हम समद्विबाहु त्रिभुज भी कह सकते हैं। यदि कोई त्रिभुज समबाहु है तो उनकी तीनों भुजाएँ बराबर है, यानी उनकी सभी भुजाएँ बराबर हैं, तो उसकी कोई भी दो भुजाएँ भी बराबर होंगी, अतः समद्विबाहु भी होगा। आइए अब इन्हीं तथ्यों को हम प्रतीकों की सहायता से लिखकर प्रदर्शित करना सीखते हैं। ए अनुपात त्रिभुज ए बी सी समबाहु त्रिभुज है। बी अनुपात त्रिभुज ए बी सी समद्विबाहु त्रिभुज है। अब यदि कथन ए सही है तो कथन बी भी सही है। क्यों? क्योंकि ए भुजा ए त्रिभुज ए बी सी के समबाहु है तो बी क्या होगा? ए और बी, ए बी सी में ए भुजा, ए बी भुजा क्या है? त्रिभुज ए बी सी और ए बी और बी सी है ना, ए बी और बी सी भुजा समद्विबाहु त्रिभुज की दो भुजाएँ हैं, ए सी और ए बी, ए सी और ए बी दो समान भुजाएँ हैं, तो बी सी सम त्रि समबाहु त्रिभुज के तीनों भुजाएँ जब बराबर हैं तो दो भुजाएँ भी आपस में बराबर होंगी। अब यदि कथन ए सही है तो कथन बी भी सही होगा, तो इसे निम्नलिखित तरीके से भी दर्शाया जा सकता है। यदि ए, इस एरो को क्या कहते हैं, हमने पढ़ा है, इम्प्लाइज टू बी, अंतर्भाव या फिर इंगित करता है, ठीक है। ए इम्प्लाइज टू बी, हम इसे ऐसे पढ़ते हैं, यदि ए तो <clears throat> हम इसे ऐसे पढ़ते हैं, यदि ए तो बी या ए अंतर्भाव बी, या तो ए हो सकता है या तो बी हो सकता है। यहाँ इस चिन्ह को अंतर्भाव या फिर इंगित करता है का चिन्ह कहते हैं, का चिन्ह है, ठीक है। यदि ए या तो बी है ना, या फिर ए अंतर्भाव बी करके देखें। इस प्रकार के कुछ और कथन सोचकर लिखें जिन्हें सीधे सीधे निर्गमन तर्क पर सिद्ध किया जा सकता है।
दूसरा, क्या A implies to B implies to B यह दिखाता है कि बी इम्प्लॉइज टू ए, कारण बताइए। ए का अंतर्भाव अगर बी है, ए बी को अंकित करता है तो बी भी ए को अंकित करेगा, है ना। अंतर्भाव का उपयोग, आइए कुछ उदाहरण देखते हैं। पहला कथन दिया हुआ है, यदि x square is equal to four है तो x is equal to two और माइनस टू होगा, बिल्कुल होगा। क्यों? क्योंकि x square is equal to four है, स्क्वायर को हम इस तरफ लेके जाएंगे तो रूट ओवर फोर बनेगा। अब रूट ओवर फोर का वैल्यू हमें पता है क्या होता है, प्लस माइनस टू, तो एक बार x का वैल्यू प्लस टू होगा और एक बार x का वैल्यू माइनस टू होगा, है ना। तो इसे कुछ उदाहरण द्वारा देखते हैं अंतर्भाव का उपयोग कैसे करेंगे। ए अनुपात x square is equal to four है, ए के अनुपात में, ए के बराबर में एक्स स्क्वायर क्या है, फोर के बराबर है। तो बी के अनुपात में हम इसका answer x is equal to plus minus two कह सकते हैं। हमें पता है कि यदि x square is equal to four हो तो x का मान दो प्लस टू और माइनस टू होगा, अतः ए इम्प्लॉइज टू बी है कह सकते हैं। ठीक है। कथन दो, यदि m n का गुणज है तो m three का भी गुणज होगा, बिल्कुल होगा। क्यों? क्योंकि थ्री का ही गुणनखंड तो m nine है, है ना, थ्री के टेबल में नाइन आता है। अगर m के m का गुणज नाइन है तो m का गुणज थ्री भी होगा। A implies to m nine का गुणज है, ए बताता है, ए कथन बताता है कि ए एम नाइन का गुणज है तो बी कथन बताएगा कि ए, एम थ्री का भी गुणज है। हम जानते हैं कि यदि कोई संख्या नौ का गुणज हो तो वह तीन की भी गुणज होगी, अतः A implies to B, M A का ही अंतर्भाव के अंदर ही हम हम इंगित करता है, ए ही बताता है कि बी कथन भी सत्य है। ठीक है, उसके बाद करके देखें, इन कथनों में सही तार्किक संबंध पता करें और चिन्ह अंतर्भाव का उपयोग करके दर्शाइए। पी कथन है कि चतुर्भुज ए बी सी डी एक आयत है और क्यू कथन है चतुर्भुज ए बी सी डी एक वर्ग है, आयत ही वर्ग होता है, है ना। तो P implies to A B आयत ए बी सी डी और क्यू बताता है, क्यू कथन बताता है कि वर्ग ए बी सी डी। हम जानते हैं कि यदि कोई चतुर्भुज ए बी, यदि कोई चतुर्भुज आयत है तो वह, सॉरी, यदि कोई चतुर्भुज वर्ग है तो वो आयत भी होगा। ठीक है, तो P implies to Q। उसी प्रकार से दूसरा दिया हुआ है, दूसरा कथन ए कथन है बिंदु P1 रेखा L और M पर स्थित है। रेखा L और M पर बिंदु P1 स्थित है। तो P बताता है कि रेखा L और M असमांतर रेखाएं हैं, समांतर नहीं है। रेखा L और M, ये हो गया रेखा L, ये हो गया रेखा M, इन दोनों रेखाओं पर एक बिंदु मिलता है हमको P, और जब दो रेखाओं पर कोई बिंदु मिलता है तो निश्चित ही दोनों रेखाएं एक दूसरे को किसी बिंदु पर प्रतिच्छेद करती होंगी। अतः हम कह सकते हैं कि दोनों जब पर, हमें पता है कि समांतर रेखाएं आपस में प्रतिच्छेद नहीं करती, मतलब एक दूसरे को क्रॉस नहीं करती, एक साथ चलती है ज़रूर, लेकिन एक किसी भी बिंदु पर एक दूसरे पर मिलती नहीं है। तो हम कह सकते हैं कि ये दोनों रेखाएं असमांतर समांतर नहीं है। ठीक है, तो ए पी वन बिंदु रेखा एल व एम पर है और बी क्या बताता है कि रेखा एल व एम असमांतर है, दोनों ही एक दूसरे को रिलेट करता है, है ना। ऐसी, ऐसे कथन बत, अंतर्भाव को बताता है जो एक, जिससे एक कथन दूसरे कथन से रिलेट करेगा, है ना। अतः हम यहाँ पे लिखेंगे, शब्दों में लिखना होगा हमें, जब रेखा एल व एम पर एक बिंदु मिलता है, बिंदु मिलता है, तब दोनों रेखाएं किसी बिंदु पर प्रतिच्छेद करते हैं।
प्रतिच्छेद करते हैं। अतः दोनों ही रेखाएँ क्या होंगी? असमांतर होंगी। नीचे में लिखना पड़ेगा हमको, है ना। अतः कथन ए अंतर्भाव है कथन बी का। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद कुछ और कथनों को सिद्ध करना। अब हम कुछ ऐसे कथनों को, को परखेंगे अथवा उत्पत्ति करेंगे जिनमें सीधे निगमन द्वारा हम या हम कथन की उत्पत्ति तक नहीं पहुंच सकते। हम्म। हम कथन की उत्पत्ति तक नहीं पहुंच सकते। कथन तीन, विषम संख्या पर का वर्ग विषम संख्या होती है। विषम संख्या का वर्ग, जैसे थ्री विषम संख्या है उसका वर्ग तीन दिया नौ, पाँच विषम संख्या है इसका वर्ग पाँच पाँच छः पच्चीस, अतः विषम संख्या का वर्ग विषम संख्या ही होती है। माना n एक विषम संख्या है तब n is equal to two k plus one है ना। N एक विषम संख्या है, जब सम संख्या लिखते हैं तो n is equal to two k लिखते हैं, और विषम संख्या जब बता दर्शाना है तो प्लस वन। दोनों पक्षों का वर्ग करने पर एन स्क्वायर वर्ग पूछ रहा है ना, इस वजह से जब n एक विषम संख्या है तो दोनों पक्षों का वर्ग करने पर मतलब कि टू के स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर करने पर क्या मिलता है, n square is equal to a plus b का होल स्क्वायर दिख रहा है ये, है ना। तो ए का स्क्वायर मीन्स टू के स्क्वायर का स्क्वायर, एक मिनट, हाँ यहाँ पे स्क्वायर नहीं लगेगा, टू के प्लस वन है ना, टू के प्लस वन है, स्क्वायर थोड़ी है। तो दो दूनी चार, के का square plus two a b, दो दूनी चार के प्लस बी का स्क्वायर मतलब one, n square is equal to two common ले लेते हैं इन दोनों में से, तो two k square plus two k plus one, ठीक। चूँकि two k square plus two k भी एक पूर्णांक संख्या है, एक पूर्णांक है, इसलिए इसे कोई पूर्णांक बी के बराबर मान सकते हैं, यानी b is equal to two k square plus two k लिख सकते हैं। अतः n square is equal to two into b plus one. चूँकि टू बी एक सम संख्या है, चूँकि ये जो टू बी है वो सम संख्या है, दो का गुणांक है इस वजह से, अतः हम अतः b two b plus one एक विषम संख्या होगी, क्योंकि विषम संख्या में वन ऐड करेंगे तो वो विषम संख्या हो जाएगा। स्पष्टतः विषम संख्या का वर्ग एक विषम संख्या ही निकलता है। ये एन जो है विषम संख्या जिसको माने थे हमने, उसका वर्ग करने पर हमें एक विषम संख्या ही मिलती है। ठीक है, कथन चौथा, सिद्ध कीजिए कि रूट ओवर टू एक अपरिमेय संख्या है। परिमेय संख्या ना रोके, ये एक अपरिमेय संख्या है। इस कथन को सिद्ध करने के लिए सबसे पहले हम यह मानेंगे कि रूट ओवर टू एक अपरिमेय संख्या नहीं है, यानी रूट ओवर टू एक परिमेय संख्या है। अब यदि वर्गमूल दो परिमेय संख्या नहीं है तो परिमेय संख्या का के गुणधर्मों का उपयोग करते हुए हम ऐसे निष्कर्ष तक पहुंचेंगे जो वर्गमूल दो के परिमेय संख्या होने के विपरीत हो। इस तरह वर्गमूल दो एक अपरिमेय संख्या सिद्ध हो जाएगी। इस कथन को सिद्ध करने के लिए सबसे पहले हम यह मानेंगे कि यह रूट ओवर टू एक अपरिमेय संख्या नहीं है। हमें यह सिद्ध करना है कि ये एक अपरिमेय संख्या है। पहले मानेंगे कि अपरिमेय संख्या नहीं है, यानी रूट ओवर टू एक परिमेय संख्या है, है ना। अब यदि रूट ओवर टू एक परिमेय संख्या नहीं है, मतलब कि अपरिमेय संख्या है, तो परिमेय संख्या के गुणधर्मों का उपयोग करते हुए हम ऐसे निष्कर्ष तक पहुंचेंगे जो रूट ओवर टू के परिमेय संख्या होने के विपरीत हो, मतलब अपरिमेय संख्या बताएगा। इस तरह रूट ओवर टू एक अपरिमेय संख्या सिद्ध हो जाएगी। आइए इस कथन की उत्पत्ति देखते हैं। उत्पत्ति दिए गए कथन के विपरीत को सत्य मानने मानते हैं कि रूट ओवर टू एक परिमेय संख्या है, तब परिमेय संख्या की परिभाषा से root over two is equal to A upon B. परिमेय संख्या क्या होता है? Q is equal to P upon Q से डिनोट करते हैं। परिभाषा क्या होती है परिमेय संख्या की? Q is equal to P upon Q, है ना। तो यहाँ पे कि पी और क्यू नहीं लेके ए और बी, जहाँ पे ए और बी दोनों ही इंटीजर नंबर्स हैं, पूर्णांक संख्या है, और b is does not equal to zero. अगर ये परिमेय संख्या है तो बी का ज़ीरो होना अलाउ नहीं है और दोनों ही पूर्णांक संख्याएं होंगी। ये हो गया समीकरण एक। साथ ही ए और बी अभाज्य है, साथ ही सहभाज्य है, दोनों ही भाग भाग हो सकते हैं। ठीक है, ए और बी दोनों ही भाग हो सकते हैं, साथ ही दोनों ए ए और बी सभाज्य। एक के दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, समीकरण एक के दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो रूट ओवर टू का square is equal to A upon B का होल स्क्वायर करेंगे। अब अलग अलग कर लेते हैं इसको, इस ब्रैकेट ओपन करके A square upon B square root over two का स्क्वायर, है ना। अब टू रूट ओवर टू को स्क्वायर करने पे क्या मिला, two into b square is equal to a square. B square को हम इस तरफ लेके गए, बी स्क्वायर अपॉन में था, इसको दूसरे पक्ष में लेके गए तो वो दो से गुणा हो गया। ये हो गया समीकरण दो। ठीक, अब टू इंटू एम, जहाँ पे बी स्क्वायर को एम मान लिया है, two m is equal to a square, जहाँ b square is equal to m है, वह एम क्या है, एक इंटीजर नंबर है। ठीक है, m belongs to integer number, मतलब कि एम क्या है, एक पूर्णांक संख्या है। तो two m square is equal to a के जगह में क्या लिख सकते हैं, टू एन का स्क्वायर, ए के जगह में टू एन लिख दिया है ना, जहाँ a is equal to, a is equal to two n है और n all belongs to, n belongs to I. N किसको बताता है, एक इंटीजर नंबर को। यदि ए स्क्वायर एक सम संख्या है तो ए भी जो कि पूर्णांक है एक सम संख्या होगी। ए एक, ए स्क्वायर एक सम संख्या है तो ए भी एक सम संख्या होगी। अब समीकरण दो में ए का मान रखने पर, समीकरण दो में, इस समीकरण दो में ए का मान रखने पर two b square, two b square, a का मान क्या मिला हमको, टू एन है ना, two b square two n का whole square, b square is equal to two b square is equal to दो दूनी चार एन स्क्वायर, तो b square is equal to four n square upon two, two two cancel, तो b square is equal to क्या आ गया, टू एन स्क्वायर है ना। अब यदि माने कि n square is equal to p कोई पूर्णांक संख्या है, यदि माने कि एन स्क्वायर के जगह में हम पी रख सकते हैं जो कि एक पूर्णांक संख्या है, है ना, पी बिलोंग्स टू आई, जहाँ पी बिलोंग्स टू आई है, अतः बी स्क्वायर एक सम संख्या है, बी स्क्वायर एक सम संख्या है और इसलिए बी जो कि पूर्णांक है भी एक सम संख्या होगी, बी, बी भी एक सम संख्या होगी। ठीक है, तो b is equal to two p मिला है, है ना, B is equal to two P, जहाँ पी क्या है, एक इंटीजर नंबर है, जहाँ Q sorry P belongs to I. अब यानी अब ए और बी उभयनिष्ठ गुणनखंड दो है, यानी अब ए और बी उभयनिष्ठ गुणनखंड दो है, अर्थात ए और बी सहभाज्य नहीं है। यह माने माने गए कथन से विपरीत है जिनमें ए बी सहभाज्य थे। अतः इसको गलत सिद्ध करता है कि रूट ओवर टू एक परिमेय संख्या है। अतः हम यह निष्कर्ष यह अतः हम यह निष्कर्ष तक पहुँचते हैं कि रूट ओवर टू एक अपरिमेय संख्या है, यानी ए और बी उभयनिष्ठ गुणनखंड है, दोनों ही सम संख्याएँ हैं, उभयनिष्ठ गुणनखंड दो है, दोनों ही उभयनिष्ठ करके निकल जाते हैं, अर्थात ए और बी सहभाज्य नहीं है। ठीक है, यह माने गए कथन से विपरीत है जिनमें ए और बी सहभाज्य थे। हमने माना था कि ए और बी दोनों ही क्या है, सहभाज्य गुणनखंड है। अतः इसको गलत सिद्ध करता है कि यह गलत सिद्ध करता है कि रूट ओवर टू एक परिमेय संख्या है। अतः हम यह निष्कर्ष हम इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि रूट ओवर टू एक अपरिमेय संख्या है। इस प्रकार सत्यापन के तरीके को विरोधोक्ति द्वारा उत्पत्ति प्रूफ ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन कॉन्ट्राडिक्शन कहते हैं। प्रूफ ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन कहते हैं। जैसा कि हमने ऊपर किया, इस तरीके में हम यह मान लेते हैं कि दिया गया कथन सत्य नहीं है और उस पर उस कथन का उल्टा निषेधन सही है। फिर फिर तार्किक ढंग से आगे बढ़कर माने गए कथन को गलत साबित करते हैं। परिणाम स्वरूप वास्तविक कथन सत्य सिद्ध हो जाता है। इस प्रकार कई बार कथनों को सिद्ध करने के लिए इस विधि का उपयोग करते हैं। जैसा कि आपने देखा, इसमें सबसे पहले कथन का निषेधन को सही मानते हैं। किसी कथन को न नकारना उस कथन का निषेधन कहलाता है। इसके लिए हम विशेष चिन्ह का इस्तेमाल करते हैं। कथन पी का निषेध कथन इस चिन्ह से निषेध, पी एक कथन है जो सत्य है, तो निषेधन मतलब कि उसको नकारने वाले कथन को इस चिन्ह से डिनोट करेंगे कि ये हम नहीं मानते हैं ना, यानी टिल्ड बी लिखा जाता है। इस चिन्ह को पढ़ते क्या है, टिल्ड।
स्वरूप है, समरूप है। हमने इससे पहले इस चिन्ह को क्या पढ़ा है? Is similar to, है ना। कथन पी का निषेध कथन, इस चिन्ह को टिल्ड कहते हैं, यानी टिल्ड पी लिखा जाता है। आइए कुछ उदाहरण देखते हैं। पी कथन है कि x और y दोनों पूर्णांक संख्याएँ हैं, तो दोनों पूर्णांक है और इसका टिल्ड होगा, इस कथन का टिल्ड कि x और y दोनों पूर्णांक संख्याएँ नहीं है, दोनों पूर्णांक नहीं है। उसी प्रकार से दूसरा कथन है, b बताता है कि फर्स्ट स्टेप की रेखाखंड ए बी रेखाखंड पी टी पर लंब है, रेखाखंड ए बी रेखाखंड पी टी पर लंब है और इसका निषेध या फिर इसका उल्टा टिल्ड पी, टिल्ड बी बताता है कि रेखाखंड ए बी रेखाखंड पी टी पर लंब नहीं है। इसका जस्ट न, मतलब कि नेगेटिव, मतलब उल्टा करके देखिए। निम्न कथनों का निषेधन कथन लिखिए। निषेधन कथन बस लिखना है नहीं। सी पहला कथन दिया हुआ है, सी स्पर्श रेखा वृत्त को सिर्फ एक बिंदु पर स्पर्श करती है। स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा वृत्त को सिर्फ एक बिंदु पर स्पर्श करती है, तो इसका निषेधन क्या होगा? टिल्ड सी कथन स्पर्श रेखा वृत्त को सिर्फ एक बिंदु पर स्पर्श नहीं करती। ठीक, इसके बाद फर्स्ट हो गया। सेकंड दिया हुआ है इसी में डी समांतर माध्य गुणोत्तर माध्य से बड़ा होता है, तो इसका टिल्ड डी क्या होगा? समांतर माध्य गुणोत्तर माध्य से बड़ा नहीं होता, नहीं होता है। दूसरा हो गया। अब तीसरा क्या दिया हुआ है? आर कि B square minus A square एक ऋणात्मक संख्या है, तो इसका टिल्ड आर क्या होगा? B square minus A square एक ऋणात्मक संख्या नहीं है।
टिल्ड आर एक टिल्ड आर जो कथन है वो B square minus A square एक ऋणात्मक संख्या नहीं है को बताता है, ठीक है। इस प्रकार से निषेधन कथन लिखना है उसके चिन्हों के साथ। कथनों की जांच, कई बार कथनों की जांच करने में हम सीधे सीधे तर्क ढूंढना आसान नहीं होता। कई बार कथनों की जांच करने में सीधे सीधे तर्क ढूंढना आसान नहीं होता, उन्हें सिद्ध करना आसान नहीं होता और कई बार तो हम कई बार तो वह सही भी नहीं होते और उन्हें गलत सिद्ध करना होता है। गणितीय कथन को गलत सिद्ध करने के लिए कैसे बढ़ें? कथन पाँच, सभी अभाज्य संख्याएं विषम होती हैं। सभी जो अभाज्य होती है वो विषम होती है, ये हमने पहले भी पढ़ा है। सभी अभाज्य संख्याएं विषम नहीं होती। दो एक अभा, ऐसी अभाज्य संख्या है जो सम संख्या भी होती है, ठीक है। हम पाते हैं कि इस कथन में तार्किक संबंध ढूंढना कठिन है क्योंकि अभाज्य संख्याएं पता करने का कोई निश्चित पैटर्न नहीं है। यह स्पष्ट है कि अनंत अभाज्य संख्याओं के विषम विषम होने की जांच करना संभव नहीं है, किंतु यदि हम एक भी कोई एक भी ऐसी अभाज्य संख्या ढूंढ ले जो विषम नहीं है तो यह कथन असत्य सिद्ध हो जाएगा। ऐसा एक प्रत्युदाहरण है। दो यह दो यह एक ऐसी अभाज्य संख्या है जो विषम नहीं है, अतः दिया गया कथन असत्य है। अब इस कथन के लिए प्रत्युदाहरण प्रत्युदाहरण ढूंढे। कथन छः, for all x belongs to real number, यदि एक्स स्क्वायर परिमेय संख्या है तो एक्स भी परिमेय संख्या है। कथन छः दिया हुआ है। एक्स एक ऐसी संख्या है जिस जो जो एक रियल संख्या है ना, रियल मतलब कि वास्तविक संख्या है। यदि एक्स स्क्वायर एक्स का वर्ग करने पर हमें परिमेय संख्या प्राप्त होती है तो एक्स भी एक परिमेय संख्या होगी। इस कथन में भी अगर x square is equal to two है, है ना, तो एक परिमेय संख्या है, जो एक परिमेय संख्या है तो x is equal to root over two मिलेगा जो परिमेय संख्या नहीं है। अतः इस एक उदाहरण से दिए गए कथन को असत्य सिद्ध कर दिया। अतः अतः इस एक उदाहरण से यह जो दिया गया कथन है उसको असत्य सिद्ध किया गया। कैसे? क्योंकि हमें पता है कि हमें बताया गया है इस कथन में कि x एक रियल नंबर है और हमें पता है कि टू भी एक रियल नंबर है, वास्तविक संख्या है ना। अगर हम x के जगह में x is x square is equal to x square एक परिमेय संख्या है तो एक्स स्क्वायर करेंगे, एक्स स्क्वायर के जगह में हम दो रखते हैं तो x भी एक परिमेय संख्या होगी। ये बताने के लिए स्क्वायर को इस तरफ लेके गए तो आया क्या रूट ओवर टू, और हमें पता है कि रूट ओवर टू परिमेय संख्या नहीं है। इसके लिए और भी कई उदाहरण मिल सकते हैं। यह ध्यान रहे कि सिर्फ एक प्रत्योदाहरण से कोई व्यापक कथन असत्य सिद्ध हो जाता है, क्योंकि गणित में किसी भी किसी कथन के व्यापक रूप से सत्य होने के लिए उसका हर स्थिति में वैध होना जरूरी है। इसलिए यदि कथन एक भी स्थिति में गलत साबित हो जाता है तो वह असत्य है। इसे प्रत्योदाहरण द्वारा डिसप्रूफ बाय काउंटर एग्जाम्पल कथन को असत्य सिद्ध करना कहते हैं। इसे प्रत्योदाहरण द्वारा कथन को असत्य सिद्ध करना कहते हैं। प्रत्योदाहरण को क्या कहते हैं इंग्लिश में? Disprove of disproof by counter example. करके देखें, इन कथनों का एक प्रत्योदाहरण ढूंढें और असत्य सिद्ध करें। इन कथनों का एक प्रत्योदाहरण ढूंढें और असत्य सिद्ध करें। कथन ए दिया हुआ है, यह सभी धनात्मक परिमेय संख्याओं का गुणा दोनों परिमेय संख्याओं से बड़ा होता है। सभी धनात्मक परिमेय संख्याओं का गुणा धनात्मक परिमेय संख्या A upon B into P upon Q का गुणा दोनों परिमेय संख्याओं से बड़ा होता है। दोनों परिमेय संख्याओं से बड़ा होता है। हाँ होता है, लेकिन इसका एक प्रत्योदाहरण हमें ढूंढना है, उसको असत्य सिद्ध करना है। माना कि A upon B into P upon Q है ना, दोनों का गुणा करने पर परिमेय दोनों परिमेय संख्याओं से बड़ा होता है। दोनों का गुणा दोनों संख्याओं का गुणा दोनों परिमेय संख्याओं से बड़ा होता है। और दूसरा है सभी समरूप आकृतियाँ सर्वांग सम भी होती हैं। हम्म। सभी समरूप आकृतियाँ सर्वांग सम हो ये ज़रूरी नहीं है। सर्वांग सम होने के लिए दोनों को समरूप क्या क्या होता है, संगत भुजाएँ जब बराबर हो, है ना, संगत भुजाएँ जब आपस में बराबर हो, और सम सर्वांग सम मतलब दोनों ही दोनों की संगत भुजाएँ और सभी चीज़ सब बराबर हो तो ठीक है, दोनों को हमें सिद्ध करना है। उस, इसी के लिए आगे उदाहरण दिया हुआ है। सिद्ध कीजिए कि टू के प्लस सेवन।
एक विषम पूर्णांक है जहाँ के एक पूर्णांक है। हमें ये सिद्ध करना है कि टू के प्लस सेवन एक विषम पूर्णांक है जहाँ के एक सम के एक पूर्णांक है, के एक पूर्णांक है, है ना। यदि n विषम पूर्णांक है, यदि n विषम पूर्णांक है तो n is equal to two k plus one लिख सकते हैं, जहाँ के कोई भी पूर्णांक संख्या है। हमें सिद्ध करना है कि n is equal to जो कि टू के प्लस सेवन दिया हुआ है विषम पूर्णांक है for all k belongs to integer number, integer number के लिए, ठीक है, पूर्णांक संख्या के लिए हमें इस चीज़ को टू के प्लस सेवन को विषम पूर्णांक सिद्ध करना है। तो n is equal to two k plus seven दिया हुआ है, ठीक, तो n is equal to two k plus seven plus one, एक मिनट, प्लस वन के रूप में हमें लिखना है तो सिक्स प्लस वन लिख सकते हैं, सेवन को सिक्स प्लस वन, जहाँ पे टू के प्लस सिक्स एक सम संख्या है और प्लस वन करने पर वो हमें विषम संख्या देता है, ठीक है। n is equal to two common ले लेते हैं तो k plus three plus one, ठीक, तो टू के इंटू में है, मतलब ये जो संख्या है वो क्या हो गया, सम संख्या, और प्लस वन की है तो विषम संख्या, जहाँ n is equal to two m plus one, जहाँ m is equal to क्या होगा, k प्लस थ्री, जहाँ माना कि m is equal to k plus three है और टू एम क्या हो जाएगा, सम संख्या, है ना। For all m is, m belongs to integer number, m क्या है, पूर्णांक संख्या है। तो समीकरण एक व दो से इस समीकरण को मान लेते हैं एक, टू के two into k plus three plus one को समीकरण एक और इसको मान लेते हैं समीकरण दो। समीकरण एक व दो से n is equal to two m plus one एक विषम पूर्णांक है for all m is equal to integer number. विषम संख्या की परिभाषा के अनुसार स्पष्टता टू के प्लस वन सेवन भी एक विषम पूर्णांक संख्या होगी, ठीक है। आगे प्रश्नावली दो दिया हुआ है, दिए गए उदाहरणों और कथनों के आधार पर प्रश्नावली दो में प्रश्न दिए गए हैं। कितने प्रश्न हैं? पाँच, सात प्रश्न, टोटल सेवन क्वेश्चन दिया हुआ है प्रश्नावली दो में, है ना। इसको नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे।